नमस्कार, प्लस माइनस कारीकरम में आपका स्वागत है भारतिय राजनिती का आधार हमेशा ही अपीजमेंट यानि तुष्टी करून रहा है कभी मुसल्मानों के लिए तो कभी शेडूल काज, शेडूल ट्राइब्स और ओबिसीज के लिए किसी भी दलने इनके लिए सही माइनों में वेलफेर स्कीम्स शुडू करने की बजाए इन्हें हमेशा वोट बैंक की तरह इस्तेमाल किया है भारतीय जनता पार्टी का दली चेहरा है थावर्चन गहलोत जो इसमें समाजिक नियाय और अधिकारिता मंत्री हैं समाजिक नियाय और अधिकारिता मंत्री थावर्चन गहलोत भातीय जनता पार्टी की राश्वे राजनीती में एहन चेहरा है गहलोत मधिप्रदेश उसे राज्वी सभा सांसद है लेकिन थावर्चन गहलोत का केवल इतना ही परिच्य नहीं है वे बहुत पुरा में संगी और भाजपा नेता है वरिश्चुता के मामले में शिवराज परभारी है संगठन में उनका बहुत वजन है मधिप्रदेश के शाजापुर से ग्यारवी से लेकर चौदवी लोट सभा में चार बार चुने जा चुते हैं पटवा सरकार में मंत्री और विधायक के अलावा उनका जन संपर्क बहुत तगड़ा है राष्टपती चुनाफ से पहले जब-जब, भाते ज़नता पाटी या संग के भीतर खाने राष्टपती पद के लिए उमीदवार के नामों पर विचार होता था तो एक नाम थावर चंद गहलोत का भी लिया जाता था केंडरे मंत्री के तौर पर भी थावचंद गहलोत के कामों को पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है उनके मंत्राले ने छे गिनीज वर्ड रिकॉर्ड बनाए दिव्यांग जुनों पर हुए काम को कई देश अपने यहां लागू करने जा रहे हैं थावचंद गहलोत अरसस के चहते और भाजपा के अनुशासत से पाही होने के सासात देश की वर्ग विशेष का आवश्यक चहरा है राजनीती के वर्टमान संदर्भों में थावचंद गहलोत के महत्व को नकारा नहीं जा सकता प्लस मैनस कारिकरम में आज के एपिसोड में हमारे साथ हैं केंद्रिय सामाजिक नियाय अधिकारिता मंतरी शृत थावर्चन्द गहलोची गहलोची आपका स्वागत है आपका भी स्वागत है गहलोची आजादी के 72 वर्ष बाद भी आज हम कभी जाट कभी मराठा कभी S.C.S.T.O.B.C.R.क्षन की बात करते हैं क्या आपको नहीं लगता कि ये देश को धर्म को राश्ट्रिय एकता खंड़ता को बाटने वाली बाते हैं भारत के समिधान में जो प्रावधान है उनके अनुरूप सरकार अनेक प्रकार की योजनाय बनाकर उसको कार्यानुवित करके सबको समान बनाने की कोशिस कर रही है इस देश में सद्भावना, समता और समरस्ता का वाताउन बनाने की आवशकता है समय समय पर हर वर्ग की लोग उनकी जो कठिनाईयों को दूर करने के लिए वो मांग करते है परन्तु उनकी मांगों पर विचार विमर्ष करने की द्रश्टी से कुछ नियम कानून काईदे बने हैं उस दाइरे में हर सरकार ने समय समय पर जो अच्छा हो सकता और ऐसा करने का प्रयाज किया है आपको ऐसे नहीं लगता कि ये आरक्षन बजाए धरम जाती और OSCST OBC के आधार पर होने की बजाए इसको एकोनोमिकल आधार दिया जाए आर्थिक द्रिष्टी से जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं जो अभी तक मुख्यधारा में नहीं जुड़ सके हैं उन्हें आरक्षन मिलना चाहिए भावनात्मक को और सुनने में और बोलने में तो बहुत अच्छा लगता है पर हमारे देश की आजादी की लड़ाई लड़ने वालों ने और देश को आजादी दिलाने वालों ने अनेक महापूरूशों ने परिसिती के अनुरूप ये महसूस किया कि कुछ जातियां है जो हजारों वर्षों से शोशित रही है पीडित रही है सामाजिक दृष्टी से पिछड़ी है आर्थिक दृष्टी से पिछड़ी है शेक्षनिक दृष्टी से पिछड़ी है और कुछ जातियों के साथ जातिगत छुआ छुट का वातावरन होने के क कारण भी उनको जीतना आगे बढ़ना चाहिए था समाज की मुख्यधारा में आना चाहिए था वो नहीं हो पाया इसलिए आरक्षन का प्रावधान किया है चार प्रकार हैं जिनके कारण से यह भिन्न भिन्न कारणों से अलग-अलग कारण है इस कारण से इनको आरक्षन का प प्रगति हुई है पर अभी और भी प्रगति करना है आर्थिक विश्यमता हैं बहुत आर्थिक अनुपाद भी बहुत अंतर है आर्थशाच्रियों ने समझ समय पर कहा है कि देश की जो धन्चमपदा है 15% लोगों के पास 85% है और जो 85% लोग है उनके पास 15% ही है तो यह जो आर्थिक अनुपादिक अंतर है इसके अलावा और भी मुद्दे है इस अनुपातिक अंतर को कम करने की आवश्यक्ता है और कम करने की आवश्यक्ता है इसलिए जो वर्तमान प्रावधान है इसको आगे भी जारी रखा जाना चाहिए और आपने देखा होगा कि इन विश्यों को लेकर कि जब संसद में कोई विधेक आता है बिल आता है तो प्राय सभी राजनितिक दलों के लोग समर्थन करते हैं सभी सांसद चाहिए वो किसी भी पार्टी के हैं समर्थन करते हैं इसका सिधा सिधा अर्थ ये निकालना चाहिए कि आज भी इस प्रकार के प्रावधान की आवश्यक्ता है वो सब इसलिए समर्थन करते हैं क्योंकि सब S.E.S.T. O.B.C. को अपना एक वोट बेंक मान करके चलते हैं और उन्हें हमेशा इस बात का डर रहता है कि यदि हमने विरूद किया तो हमारा वोट बेंक कहीं न कहीं हिल जाएगा लोग ये सोचते हैं कि ये जो उँच नीच भेद भाव सामाजीक आर्थिक शेक्षणिक विश्यमता हैं ये दूर होना चीए देश के आजादी के बाद भी अगर इस प्रकार की विश्यमता है देखने को और सुनने को मिलती है ये किसी भी विक्सित देश के लिए उचीत नहीं है ये सोच करके सब समर्थन करते हैं थावज देंजी अक्सर हम शेडूल का शेडूल टैप्स की बात करते हैं उन्हें सुईधाय देने की बात भी करते हैं लेकिन ओबीसीज का ये कहना रहता है कि जी हमारी सुनवाई नहीं होती और हमारे बीसीओं साल से केसिस पैंडिंग पढ़ें कमिशन में और उनका कोई निवारन नहीं हुआ दखो ये स्थीति तो हर जगे हैं चाहे सी आयोग ले लो एस्टी आयोग ले लो अल्पसंक्याग आयोग ले लो महिला आयोग ले लो अनेक इस्थानों पर शिकायते प्राप्त होती है नेराकरन भी होता है परंदू शिकायतों की लंबित संख्या अधिक होती जा रही है OBC आयोग के लिए इस प्रकार की शिक्वा शिकायत सुनवाई का आधिकार अभी तक अनुसुची जाती आयोग को था लंबे समय से मांग की जा रही थी लगबग 25-30 साल से ये मांग तेज हो रही थी मैं खुशी के साथ ये कहना चाहूँगा कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने साहस किया और समीधान में संशोदन करके OBC वर्ग के लोगों की शिक्वा शिकायत को सुनने के लिए और उनके समादान में साहता देने के लिए समयधानिक दरजा प्राप्त OBC आयोक का गठन करने का कानून पास किया है सुप्रीम कोट के आदेश के बाद ऐसी एक्ट जो अप ले करके आए उसके कारण से स्वर्णों के मन में एक बहुत बड़ी भेक इस्तिती आ गई कि अब फिर दुबारे से कहीं भी कोई भी F.I.R. हो सकती है कहीं भी पुली सेक्षन हो सकता है देखो हमने उस कानून में कुछ भी नया नहीं किया है 1989 में ततकालिन सरकार के मुखिया राजिव गांदी जी थे उनके समय में ये अनुसुची जाती जन जाती अत्याचार निवारन अधीनियम जिसको एट्रोसिड इजेक्ट के नाम से जानते ये बना था और वो कानून 1990 से लागू है जो प्रावधान उसमें थे वही प्रावधान अभी भी उस कानून में विध्यमान है सामाने तया अगर हम ये कहें कि उसमें थोड़ी बहुत और सरलता आई है तो ज्यादा उचित होगा तो हमने केवल इतना उसमें किया है कि अगर कोई F.I.R. दर्ज कराने आएगा तो F.I.R. दर्ज की जाएगी F.I.R. दर्ज करने के बाद जाच की जाएगी पहले सामाने तया F.I.R. दर्ज होने के बाद अजाग स्थाने का D.S.P. जाच करता था अब हमने जो प्रावधान किया है उसमें संबन्दित थाना अधिकारी या थाना अधिकारी जिसको अधिकरत करेगा वो जाच करेगा अब पहले की तुलना में थोड़ा आसान हो गया बहुत सारों ने इसको पढ़ा नहीं और सूशल मीडिया और ये और उसमें जिसको जो मन में आया वो चलाया और गलत फेमी पेदा हो गई जैसे पद्वावती फिल्म के टाइम हुई थी आपने और हमने देखा कि कई जगे टाकित जले और शाहिद इसमें तो साथ-ाठ लोगों की मोद भी हुई थी जनानी भी हुई थी धनानी भी हुई थी इसी प्रकार की गलत फेमी इसमें भी फेल गई है मैं तो भारतवासियों उसे प्रार्थना करना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार कभी भी द्वेश भाव से या प्रतिशोत की भाव से किसी समाज विशेश के लिए इस प्रकार की कानून विवस्ता लागू कर ही नहीं सकती है समाजिक न्याए दिलाने की द्रष्टी से यह प्रावधान है आमानवी गंभीर अपरात करने वाले को दंड मिलना चीए हर कोई कहेगा और पीडित परिवार को न्याए मिलना चीए इस द्रष्टी कोण को ध्यान में रख करके ही न्याए सिद्धांत और न्याए प्रक्रिया के अनुरूप कानूनी प्रावधान किये गए हैं किसी को किसी प्रकार का संदे करने की और गलत्फे में मैं आने के आवश्यक्ता नहीं है मैं फिर विश्वाज दिला सकता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार या भारती जन्ता पार्टी के गड़बंदन की सरकारे चाहे राज्य में हो या कहीं भी हो वो न्याए सिद्धांत न्याए प्रक्रिया के अनुकूल ही कानून बना करके प्रिडित परिवार को न्याए दिलाना और अपरादियों को दंड दिलाने के लिए प्रयासरत है जिसने कोई अपराद नहीं किया है उनको किसी प्रकार से डरने की जरूत नहीं है और किसी को जबरज़ती एट्रोसीडिज एक्ट लगा करके अगर कोई परिशान करने की कोशिश करता है तो उसके लिए भी उसमें प्रावधान है अगर किसी ने फाल्स रिपोर्ट की है तो कानून की धाराओं में प्रावधान है उसके खिलाब कारवाई होगी जूटी रिपोर्ट करने वाले को भी सजा मिलेगी इस प्रकार के कानूनी प्रावधान है आलडी भारती जनता पार्टी को अपर कास्ट पार्टी माना जाता है आप दलिट चेर हैं भारती जनता पार्टी का और लोग ये मानते हैं कि आपकी पार्टी के भी लोग कि भारती जनता पार्टी दलित विरोधी है दखो मैंने भारती जनता पार्टी को लगबग 45-50 वर्सों से समझने की कोशिस किये और समझा है भारती जनता पार्टी सर्वव्यापी है, सर्व इसपर्शी है और सब की पार्टी है पर योग से योग कुछ धारणा ऐसी बनी उसका कारण में जो समझ पाया वो यह है कि भारती जनता पार्टी का गठन जब हुआ तो आप जैसा केरे हैं कि अपरकाट की मानी जाती है तो ऐसे लोगों ने पार्टी का गठन किया और गठन करने के पीछे भी सोच यह थी कि देश के आजादी के लड़ाई लड़ने वाले महापूरूशों ने देश के आजादी के बाद भारत कैसा होगा फिर से दुनिया का सिर्पोर होगा, सिर्मोर होगा, विश्वगुरू होगा, सोने की चिड़िया होगा यह कलपना की थी परदेश के आजादी के बाद जिसके हाथ में सत्ता आई उन्होंने इस दिशा में कारगर कदम उठाये, ऐसा देशवासियों को महसूस नहीं हो रहा था और ऐसा लगा कि एक अलग राजनितिक दल बनाना चाहिए, तो राजनितिक दल बनाया तो बनाने वालों में सामाने तया इस परकार के वर्ग के लोग थे और धीरे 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 जब विस्तार हुआ, तो कुछ आगेवानी करने वाले लोग जितने गठन किया था वो सीनियर हो गए तो वो ही रहे, परन्तु आप और हम सब देख रहे हैं पिछले लगबग 40 वर्षों से भारती जनता पार्टी, सर्ववियापी, सर्विस्पर्शी, सर्वहितेशी, देश भक्त, देश के लिए सर्वस्व नियुच्छावर करने वाली और जन हित में काम करने वाली पार्टी बन गई हैं और यही कारण है, सर्ववियापी, सर्विस्पर्शी और सबकी पार्टी है, इस कारण से आज देश भर में 19 राज्यों में या तो भारती जनता पार्टी के पूर्ण भहुमत की या भारती जनता पार्टी के साथ गड़बंदन की सरकार हैं अगर वर्गविशेश की है ऐसी सोच जनता में पोची होती तो इतने राज्यों में भारती जनता पार्टी की सरकार नहीं बनती उधारन में देश सकता हूं, फिर आप कहेंगे कि प्रधान मंतरी को वियों उधारन दे रहा हैं अब प्रधानमंद्री के बारे में तो सब को मालू हैं, देश के राठपदी जो वर्तमान सरकार की सोच के हिसाब से बनाए गए हैं, वो सब जानते हैं, अनेक पदों पर भिन्नबिन नक्षेत्रों में हर वर्ग के लोग हैं और पर्याप्त संख्या में हैं, अब ये कहना कि अपरकाट की पार्टी है, भारती जनता पार्टी के साथ न्याय नहीं होगा, ये उचीत नहीं है, ये मानना चाहिए कि भारती जनता पार्टी देश के लिए समर्पित कारिकरताओं की पार्टी है, देश को सर्वो परी मानने वाली पार्टी है, देशीत और जनहित में काम करने वाली सभी वर्ग के लोगों की पार्टी हैं। यह जो अभी पांच विधान सभाओं के चुनाव हुए हैं। आपको लगता है कि यह कहीं न कहीं लोक सभाओं के चुनाव का सेमी फाइनल था। देखो यह तो हर को ही सोचता है। परन्तु आपना देश संगी व्यवस्था के अंतरगत चलता है। राज्यों के अलग विशे होते हैं और केंदर के अलग विशे होते हैं। पर धारणा ऐसी बनाई जाती है कि यह तो सेमी फाइनल है, यह उसका ट्रेलर है और ऐसा है। अब सोचने वाले तो सोच लेते हैं। परन्तु विदान सभा के जब चुनाव होते हैं तो राज्य के विकास और राज्य की जनता से समंदित समश्चाओं के समाधान के बारे में लोग सोचते हैं। और जब लोकसभा के चुनाव होते हैं तो देश के हित में और देश व्यापी सोच रहती है फिर भी इतना बारिकी से अंतर बहुत लोग नहीं करते हैं परन्तु मैं आपको यह कहता हूँ कि राज्यों के चुनाव अलग विशय है राज्यों में अलग-अलग मुख्यमंत्री के उमिद्वार हैं और केंदर में नरेंदर मोदी जी प्रधान मंत्री के रूप में काम कर रहे हैं और आगे भी करने वाले हैं ऐसा जनता महसूस करती है सीधा-सीधा और अभी तक जितने भी सर्वे हुए हैं और आम राय सामने आ गया कि आने वाले लोकसभा चुनाओं में नरेंदर मोदी जी को फिर से पूर्ण भहूमत मिलेगा और वो देश के प्रधान मंतरी बनेगे तो लोगों का विश्वास नरेंदर मोदी जी के प्रती है राज्य में अलग-अलग विशे अलग-अलग समश्याएं अलग-अलग धारनाएं ये सब हो सकती है पर केंदर का जब चुना होगा तो वो इससे अलग हटकर एक तरफा नरेंदर मोदी जी के अनुकूल होगा उनके पक्ष में होगा और नरेंदर मोदी जी बारी भहूमत के स देखो मुझे किसने क्या कहा उस पर कोई टिपनी नहीं करना चाहिए मैं तो इतना जानता हूँ कि मैं हनुमान जी का भक्त हूँ और बचपन से हूँ हनुमान जी देश और दुनिया में सबसे अच्छे और सच्चे सेवक की रूप में सिद्ध हुए हैं लोग उनको भगवा किया होगा कि अनुमान जी ने नीश्वार्थ राम जी की और सीता माता जी की और उनकी सब की और पूरे परिवार की सेवा करने का काम किया है वो अच्छे सेवक हैं उनको राम भक्त के रूप में देख करके पूजा जाना चाहिए इसके अलावा उनको ये है वो है उसमें लाने ले जाने की कोशिस करने की आवशक्ता नहीं है राम भक्त हनुमान जी जैसे हर एक को बनने के आवशक्ता है अच्छे और सच्छे सेवक बनने के आवशक्ता है और वो बनना चाहिए आपने एक बहुत अच्छा कदम उठाया दिव्यांग जनों के लिए तीन प्रतिशत से बढ़ा कर आरेक्षन चार प्रतिशत किया लेकिन बास्त्रिक्ता ही है कि वहाँ पर एक प्रतिशत भी अभी तक उनको स्थान नहीं मिला है तो आपको ऐसा नहीं लगता कहीना कहीं मंत्राले की और से एक्जेक्विशन में कमी रहती है भारत में जो तीन परसेंट आरेक्षन का प्रावधान किया था उसके आधार पर पदों का सरजन हुआ है और जब 2014 में मुझे सामाजिक नियार अधिकारिता मंत्राले का दाइत वदिया तो हमने तलाश किया कि दिव्यांगों के लिए आरक्षित कितने पद रिक्त पड़े हैं तो लगबग अंकड़ा आया था 13700-800 के आसपास विशेज भरती अभियान चला करके 15-16 में साड़े बारा हजार से अधिक रिक्त पड़ों की पूर्ति कर दी साड़े तेरा हजार के लगबग रिक्त थे साड़े बारा हजार हमने पूर्ति कर दी आप तो यह आन रेकार्ड देख लें और उसके बाद यह अंदाजा लगाएं कि इतने प्रतिशत भी नहीं है ज्यादा सही होगा आप जिस चैनल को संचालित करते हैं देखते हैं उसमें तथ्यपरग बात होती है तो आप इस तथ्यपरग को सही दिशा में अध्यन करके प्रचारित करेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा आप रहा सवाल 3-4% आरक्षण का प्रावधान किजा है तो इस पर भी हमने कारवाई प्रारम कर दी कारवीक प्रिशाषनिक मंत्राले से पत्रविवार श्रू करके मंत्रीजिस से बात करके जो नए पदों का स्रिजन करने की प्रकिर्या भी प्रारम हो गई है और हम प्र्यास करेंगे कि जो नए पद सरजित होंगे उनकी भी पूर्ती हो जाएं शेक्षणिक दृष्टी से भी हमने उच्ची शिक्षा पराप्त करने के लिए पांच प्रदीशत आरक्षण दिव्यांग चात्र चात्राओं को देने का निर्णे कानूनी रूप से लिया है अर्थाद अब उच्चे शिक्षा जिसे मेडिकल में, इंजिनिरिंग में, आई आई टी में और उच्चे स्ट डिगरी हांसिल करने की जो पड़ाई होती उसमें भी पांच प्रतीशत आरक्षण का प्रावधान किया और हम विश्वास करते हैं कि ये जो आरक्षण का प्रतीशत है, उसके अनुरूप दिव्यांगों को लाब मिले है थावर्चन जी आपने पिछले जिनों बहुत चुनावी दोरे कि ये मध्यप्रदेश में जहां से आप आते भी हैं और आपका बहुत बड़ा वहां आधार है कैसे आप महा का राजनितिक द्रिश्च देख रहे हैं भारती जन्ता पार्टी जिन राज्यों में आज सरकार में है वहां कंट्यून्यू करेगी और उन दोनों राज्यों में सरकार बनाने की भूमिका में अहम भूमिका निभाने वाली इस्थिति होगी, बतलब हमारा परफॉर्मेंस उन राज्यों में भी अच्छा होगा, मैं यह कह सकता हूं कि मिजोरम में इस चुनाओं के बाद कॉंग्रेस की सरकार नहीं रहेगी. मध्यप्रदेश में आपको ऐसा नहीं लगा कि एंटी इनकंबेंसी फेक्टर है, इस प्रकार का कहीं भी वातावरण नहीं था और नहीं है, कॉंग्रेस ने और दूसरी पार्टियों ने इस प्रकार का प्रियास किया, परन्तु जैसा मैंने कहा कि विकास के मामले में भारती जनता पार्टी की राज्य सरकारों का कोई मुकाबला नहीं है, भारती जनता पार्टी की इन राज्य सरकारों ने जितने काम कांग्रेस के 40-50 साल में नहीं हुए थे, उससे कहीं अधिक काम करके दिखाए और जनता इ मन बनाया है कि इन राज्यों में फिर से भारती जन्ता पार्टी को ही आउसर देया जाए ताकि इन राज्यों को विक्सित राज्य बना करके समरद प्रदेश बनाने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकता है और तीनों राज्यों में सरकार बनेगी मैं मेरे निश्कर्ष के आपको भी धन्यवाद हमारे साथ थे आज के मेहमान समाजिक नियाय एवम अधिकारिता मंत्री थावचंत गहलोची अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी नमस्कार झाल